नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं Vineet Sharma आपका welcome करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Study Sthal पे। तो दोस्तों, हमने पहली जो क्लासेस थी हमारी RANKING की, तो हमने उसमें कुछ क्वेश्चन डिस्कस करे थे, कुछ टाइप डिस्कस करे थे, और आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 2। तो इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, 70 छात्रों की पंक्ति में, 70 छात्रों की पंक्ति में गौरव का क्रम बाएं से 62 तथा विनय का क्रम दाएं से तिरपनवां है। गौरव तथा विनय के बीच छात्रों की संख्या क्या होगी, ये हमसे पूछ रहा है। क्या पूछा है क्वेश्चन में? हमसे पूछा है इन बिटवीन पूछा है। निकालेंगे कैसे? टोटल छात्र कितने हैं हमारे पास में? टोटल है हमारे पास में 70। गौरव का क्रम बाएं से है, गौरव का क्रम बाएं से क्या है? गौरव का क्रम बाएं से यानी लेफ्ट से क्या है? 62। विनय का क्रम राइट से क्या है? तिरपन। इन बिटवीन बताना है, यानी दोनों के बीच में छात्रों की संख्या क्या होगी। तो देखो करेंगे क्या, करेंगे ये कि या तो इस लेफ्ट को राइट बना लो या इस राइट को लेफ्ट बना लो, यानी दोनों हमें सेम चाहिए होंगे। तो हमने क्या करा, इस वाले लेफ्ट को राइट बना लिया। राइट बनाएंगे कैसे? टोटल हमारे पास में कितना है, फॉर्मूला लगा दिया, टोटल बराबर left plus right minus one. Total हमारे पास में कितने, 70। 70 बराबर लेफ्ट कितना हो गया हमारे पास में 62 प्लस राइट माइनस के 1। ये एक इधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। टोटल कितने हो जाएंगे, 71। और इसको क्या करेंगे, 62 को माइनस कर देंगे, बराबर क्या आ जाएगा, राइट। अब 71 में से 62 जाएगा, कितना बचेगा, ये बचेगा हमारा 9। यानी राइट से कितना स्थान आ गया इसका, इसका राइट से स्थान आ गया 9। फिर हमारे पास में एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला ये होता है left minus left minus one या right minus right minus one. तो हमने क्या निकाला, राइट से निकाला। राइट से इसका कितना है 9 और यहाँ पे कितना है तिरपन। तो क्या करेंगे, तिरपन माइनस नौ माइनस एक, तिरपन में से 9 जाएगा, कितना बचेगा, कितना बचेगा 44। और 44 में से एक कम होगा, कितना बचेगा 43। तिरपन में से 9 जाएगा, कितना बचेगा तैतालीस, चौवालीस। और 44 में से एक कम होगा, कितना बचेगा 43। तो इसके बीच में कितनी है छात्रों की संख्या, 43। और आंसर कौन सा सही है हमारा, option A is the correct answer. अगर हम इससे निकालेंगे, इसको लेफ्ट बनाएंगे तो भी हमारा आंसर यही आने वाला है। और फॉर्मूला क्या लगा देंगे हम, ये left minus left minus one.
आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी यही क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है सत्तर छात्रों की पंक्ति में ए का क्रम बाएं से कितना है? अठारहवां है। ए का क्रम बाएं से अठारहवां और बी का क्रम दाएं से इकतीसवां है। तो टोटल हमारे पास में कितने हैं? टोटल है सत्तर। टोटल छात्र हमारे पास में कितने हैं? टोटल है हमारे पास में सत्तर। ए का क्रम बाएं से है, ए का क्रम बाएं से कितना? ए का क्रम बाएं से है अठारहवां, ये लिख दिया हमने अठारहवां ए का क्रम। बी का क्रम दाएं से कितना है हमारे पास में? बी का क्रम दाएं से है इकतीसवां। इन बिटवीन बताना है हमें, क्या बताना है हमें? इन बिटवीन, बीच में बताना है, बीच में छात्रों की संख्या क्या है। निकालेंगे कैसे? अभी आपको क्या बताया था, सेम बना लेना, जैसे लेफ्ट है तो यहाँ भी लेफ्ट होना चाहिए, अगर यहाँ पे राइट है तो यहाँ पे भी क्या होना चाहिए, राइट होना चाहिए। तो हमने क्या करा, अब की बार इसको लेफ्ट बना लो, आंसर दोनों से सेम ही आने वाला है। तो क्या करेंगे, टोटल बराबर left plus right minus one. Total हमारे पास में कितना है, सत्तर, सत्तर बराबर लेफ्ट हमें निकालना है प्लस राइट कितना है हमारा इकतीस माइनस का वन, एक इधर जाके कितना हो जाएगा इकहत्तर, इकहत्तर में से कितना कम होगा इकतीस, एक में से एक गया जीरो, सात में से तीन गया चार, तो लेफ्ट से कितना आ गया हमारा चालीस, लेफ्ट से निकल के आया हमारा चालीस। फिर क्या करेंगे, चालीस हमारा लेफ्ट से निकल के आया, फॉर्मूला कौन सा लगा देंगे हम, चालीस माइनस अठारह माइनस वन। अब चालीस में से अठारह जाएगा, कितना बचेगा, चालीस में से दस के तीस, तीस में से आठ गया बाईस, और बाईस में से एक कम होगा, कितना आंसर आएगा हमारा इक्कीस। तो हमारे छात्रों की बीच में संख्या कितनी आ जाएगी इक्कीस। ऑप्शन कौन सा सही है हमारा, ए। सेम जैसे पहले करा था सेम वही है तरीका। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब की बार क्या कह रहा, अब की बार कह रहा हमसे कि अस्सी छात्रों की पंक्ति में ए का क्रम बाएं से कितना अड़सठवां, बी का क्रम बाएं से कितना अठारहवां, ए तथा बी के बीच छात्रों की संख्या क्या होगी। टोटल छात्र कितने दे रखे हैं अभी हमें, टोटल दे रखे हैं हमें अस्सी। ए का क्रम लेफ्ट से कितना दे रखा है हमें अड़सठ, बी का क्रम हमें लेफ्ट से ये भी कितना दे रखा है, अठारह। तो इस बार तो हमें बनाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, ना किसी को राइट में चेंज करना, ना किसी को लेफ्ट में चेंज करना। दोनों बने हुए दे रखे हैं, यानी लेफ्ट लेफ्ट दे रखा, तो सीधा सीधा क्या कर देंगे, अड़सठ माइनस अठारह माइनस वन, तो आठ में से आठ गया जीरो, छः में से एक गया पाँच, माइनस एक बराबर कितना निकल के आ जाएगा, उनचास। यानी बीच में छात्रों की संख्या कितनी है, उनचास। ठीक है, ये तो सीधा सीधा दे रखा था, डायरेक्ट हमने कर लिया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है हमारा, सौ छात्रों की पंक्ति में ए का क्रम बाएं से बीस है। टोटल छात्र कितने भी हमारे पास में, सौ। ए का क्रम बाएं से कितना है, ए का क्रम है लेफ्ट से कितना दे रखा है, बीस। बी का क्रम दाएं से कितना दे रखा है, इकतीस। और कह रहा है इनके बीच में, दोनों के ठीक बीच में विनय है, और विनय का क्रम एक बार दाएं से बताना है आपको, एक बार बाएं से बताना। तो इस टाइप के क्वेश्चन में देखो करते क्या है, यहां भी क्या करना पड़ेगा आपको, सेम बनाना पड़ेगा। सेम बनाओगे कैसे, राइट को ही लेफ्ट बना लेते हैं हम। लेफ्ट कैसे बनाएंगे, टोटल कितना है हमारे पास में, सौ, प्लस लेफ्ट प्लस राइट कितना, इकतीस और माइनस वन। ठीक है, एक इधर जाएगा कितना हो जाएगा, एक सौ एक और माइनस कितना हो जाएगा, इकतीस बराबर लेफ्ट। तो एक में से एक गया जीरो और दस में से तीन गया सात, तो क्या निकल के आएगा लेफ्ट से, लेफ्ट से निकल के आया हमारा सत्तर। बी का स्थान कितना निकल गया है, लेफ्ट से सत्तर निकल के आया। फिर जब हम बीच वाला निकालते हैं यानी सेंटर निकालते हैं, सेंटर कैसे निकालते हैं, सेंटर निकालने का हमारे पास में फॉर्मूला होता है left plus left upon two या right plus right upon two. तो दोनों ये निकल के आएगा, यहाँ पे बीस है और यहाँ पे सत्तर है, तो क्या करेंगे सीधा सीधा बीस प्लस सत्तर अपॉन टू, तो बीस प्लस सत्तर कितना हो जाएगा, नब्बे। नब्बे को जब आप दो से भाग दोगे कितना निकल के आ जाएगा, पैंतालीस। तो ये जो पैंतालीस आंसर हमारा निकल के आया, क्या निकल के आया, पैंतालीस। ये कहाँ से निकल के आया, ये तो निकल के आया लेफ्ट से। और आपको पता ही है कि जब हमारे पास में लेफ्ट से आ गया तो हम राइट से निकाल सकते हैं। राइट से कैसे निकालोगे, फॉर्मूला आपके पास में रहता ही है, left plus right minus one. Total कितने थे हमारे पास में, सौ। लेफ्ट से उसका स्थान कितना निकल के आया, पैंतालीस निकल के आया। तो लेफ्ट की जगह क्या लिख देंगे, पैंतालीस प्लस राइट माइनस वन। ये एक इधर जाके प्लस का हो जाएगा, एक सौ एक में से कितना कम कर देंगे, पैंतालीस। एक सौ एक में से कितना कम कर देंगे, पैंतालीस, तो कितना बचेगा, सौ में से अगर सीधा सीधा पैंतालीस कम होगा तो पचपन, पचपन और एक ये हो जाएगा, टोटल कितना हो जाएगा हमारा छप्पन। तो राइट से कितना आ जाएगा इसका, छप्पन निकल के आ जाएगा। लेफ्ट से आया था हमारा पैंतालीस और राइट से कितना आया था हमारा छप्पन, ठीक है। लेफ्ट से हमारा पैंतालीस आ गया और राइट से क्या आ गया हमारा छप्पन। ऑप्शन ए हमारा आंसर है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ भी हमारा सेम वही क्वेश्चन है। टोटल स्टूडेंट कितने हैं हमारे पास में, टोटल स्टूडेंट है हमारे पास में सौ। ए का क्रम लेफ्ट से कितना दे रखा है नाइन्टी टू, बी का राइट से कितना दे रखा है सेवेंटी वन। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, बीच में क्या है अमित है, और उसका हमें कहाँ से बताना, बाएं से स्थान बताना है। तो आप क्या करोगे, इस राइट को लेफ्ट बनाओगे। लेफ्ट कैसे बनाओगे, टोटल बराबर left plus right minus one. Total हमारे पास में कितने, सौ, ठीक है। और लेफ्ट तो हमें निकालना है और राइट कितना है हमारे पास में सेवेंटी वन, और क्या कर दोगे, एक कम कर दोगे, तो ये एक इधर आके कितना हो जाएगा एक सौ एक माइनस सेवेंटी वन बराबर लेफ्ट। एक में से एक गया जीरो, दस में से तीन गए सात, तो लेफ्ट से कितना आ जाएगा हमारा तीस आ जाएगा। लेफ्ट से कितना आ जाएगा हमारा तीस। यही हमसे पूछ रहा था कि अमित का बाएं से स्थान, तो बाएं से स्थान कितना हो जाएगा तीस। तीस आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने क्या करा है, दो टाइप के क्वेश्चन हमने डिस्कस करे हैं, ठीक है। जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें भी हम दो से तीन टाइप के क्वेश्चन फिर करने वाले हैं, और उसके बाद एक से दो वीडियो जो आएगी हमारी उसमें क्या होगा, हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लेंगे और उसकी आपको प्रैक्टिस कराएंगे, ठीक है। तो हमारे साथ वीडियो में बने रहें दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।